तो आज का एक नया वीडियो अपडेट कर रहा हूँ मैं। आज 8 मार्च है 2023 चल रहा है, ठीक है। आज हमारे यहाँ पोस्ट ऑफिस ऑन है। काफ़ी जगह पे पोस्ट ऑफिस सुनने में आ रहा है कि आज बंद है होली की वजह से, हालांकि कल बंद था हमारे यहाँ महाराष्ट्र में, ठीक है। तो वैसे सुबह मैं गया था पोस्ट ऑफिस तो उनका सिस्टम अपडेट नहीं हुआ था, तो काफ़ी टाइम लग रहा था। फिर मैं जो भी पार्सल्स थे उनको प्राइवेट कुरियर से मैंने भेजा है। लगभग ये पांच पार्सल गए हैं, ठीक है। आ, इनमें कुछ की मेंबरशिप है तो कुछ के कुछ कॉइन्स भी है, ठीक है। तो इस टाइप से भेजे गए हैं और बाय स्पीड पोस्ट भी मैंने भेजा है। मैंने बताया था काफ़ी लोगों का पेंडिंग रह गया है, तो ये स्पीड पोस्ट के थ्रू भी आज मैंने चार और पाँच टोटल नौ कुरियर आज जा चुके हैं, ठीक है। <clears throat> अभी और रहते हैं उन लोगों के कुरियर्स ख़ास करके जिनका बुक भी है, ये बुक भी जिन्होंने मंगाई है साथ में, तो वो बुक शायद आज मुझे मिल जाएगी। और ये जो होल्डर्स वगैरह होता है ये भी ख़त्म हो गया था मेरे पास, इसका भी पार्सल बॉम्बे में थाना में आ चुका है, मुझे रिसीव करना है इसको। हो सकता है आज ये मिल जाए या कल मिले। तो वो जो भी एसेसरीज़ के साथ जिनका जिनका पार्सल कॉइन्स का या फिर बुक का जाना है वो चला जाएगा कल, ठीक है। तो उससे जिन लोगों का था मैंने भेज दिया है। इस टाइप के सेट भी मैं रेडी कर रहा हूँ, फाइव रुपीज़ का सेट भी हमारा रेडी हो रहा है। और साथ में मैंने कहा था कुछ लोगों के पोर्टफोलियो भी रेडी करने थे, जिनमें से एक पोर्टफोलियो था, आ, इनका नाम मेरे ख्याल से मदन जी है, ये पंजाब के रहने वाले, पेमेंट कर चुके हैं इन्होंने। आज मैं आप लोगों को पोर्टफोलियो का टोटल ओवरऑल कॉइन्स दिखाने वाला हूँ। वैसे सबके पोर्टफोलियो अलग-अलग होते हैं, ये बात को ध्यान रखना है आपको। ये पोर्टफोलियो जो मैं देता हूँ सिक्सटी कॉइन्स का एल्बम होता है, जिसमें मैं आप लोगों को रिपब्लिक इंडिया के कलेक्टेबल और स्केयर और RARE COINS भी देता हूँ। मोस्टली इसमें कलेक्टेबल और स्केयर्स कॉइन होते हैं, जिनके आने वाले दो से तीन साल में काफ़ी डिमांड बढ़ने की उम्मीद है और अभी फ़िलहाल बढ़ भी चुकी है इस नई बुक में। जो लोगों जो लोगों के पास ये बुक जाएगी उनको ख़ुद पता चलेगा कि कौन से कॉइन्स की क्या प्राइस आ चुकी है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के हिसाब से, ठीक है। तो फ़िलहाल मैं ये दिखाने जा रहा हूँ कि इस टाइप का ये एल्बम होता है सिक्सटी कॉइन्स का, और इसमें मैं जो कॉइन्स देता हूँ आप देख सकते हैं, कलेक्टेबल स्केयर रेयर होते हैं इसमें कॉइन्स। और कंडीशन की जहाँ तक बात करूँ तो एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन से लेके यूएनसी और जेम यूएनसी कंडीशन के भी इसमें कॉइन्स होते हैं, ठीक है। चाहे वन रुपीज़ के हो, फाइव रुपीज़ के हो, स्मारक सिक्के हो, डेफिनेटिव हो, ठीक है। अभी ये वन रुपीज़ इसमें मैं जेम यूएनसी कंडीशन का देता हूँ, कोलकाता मिंट का, ठीक है। किसी किसी में नेहरू जी का वन रुपीज़ चला जाता है इस टाइप का, या फिर किसी में मैं गांधी जी वाला भी देता हूँ ये वन रुपीज़, ठीक है। तो ऐसे थोड़े बहुत कॉइन इधर उधर होते हैं और साथ में किसी किसी में आ, ये RARE COIN दो आ, जाता है हैदराबाद मिंट से जो है छत्रपति शिवाजी महाराज का, तो किसी में कोई और RARE COIN चला जाता है, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग कॉइन्स हम देते हैं। और साथ में ये आप यूएनसी का पूरा एक फाइव रुपीज़ के कॉइन्स का सेट देख सकते हैं। इस टाइप के ये पाँच चार कॉइन तो मैं हमेशा देता हूँ। ये बेगम अख्तर के दो हैं, इसमें हैदराबाद और नोएडा मिंट दोनों होते हैं, और जमशेद जी टाटा वाला नोएडा से होता है और साथ में भेल वाला भी ये नोएडा से होता है। अभी इसमें मैंने कुछ और भी कॉइन ऐड किए हैं, मतलब ऐसे चेंजेस होते रहते हैं। ये टेन रुपीज़ का है हैदराबाद मिंट से, ये स्केर माना जाता है, ठीक है। तो ऐसे अच्छे अच्छे कॉइन्स जो मुझे लगता है मैं इसमें ऐड करता हूँ, ठीक है, और थोड़े थोड़े चेंजेस करते रहता हूँ। सबका एक जैसा Porfolio नहीं होता है, ये बात का ख्याल करना है, ठीक है। सबका एक जैसा Porfolio नहीं लगेगा। तो ये Porfolio में आपको थोड़ा सा चेंज ये दिखने मिलेगा कि इसमें एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के मैंने कुछ ज़्यादा कॉइन ऐड किए हैं, ठीक है। लगभग छः कॉइन आप इधर देख सकते हैं, एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के थे उसमें, ठीक है। अब ये सेंट थेलुअर का फाइव रुपीज़ में भी है, टू रुपीज़ में भी है। ऐसे अलग अलग कॉइन्स, कुछ कलेक्टेबल, कुछ स्केयर, कुछ रेयर मैं देता हूँ। ये Porfolio पे मैं दो साल की आपको एश्योरिटी देता हूँ कि जिस टाइम आप इसको लेते हैं उसके बाद से लेके दो साल तक, दो साल के बाद, यानी अभी जैसे इनका जो इशू होगा। अच्छा, इसमें मैं ए के एम का सेट भी देता हूँ, आपको शायद ध्यान नहीं गया होगा इधर, ये रहा ए के एम का सेट, ठीक है। इसमें देखो मुझे ऐड करना है टेन रुपीज़ का कॉइन जो मेरे पास ख़त्म हो गए थे। यहाँ पे फ़िलहाल मैंने ये कॉइन का ये आप देख सकते हैं ये खाली है, ठीक है। इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का वन रुपीज़ होता है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का टू रुपीज़ है, ट्वेंटी वन का फाइव है, ट्वेंटी वन का टेन अभी इधर आएगा, ट्वेंटी टू का टेन भी है और ट्वेंटी वन का ट्वेंटी रुपीज़ भी होता है। तो अभी ये मेरे पास ख़त्म हो गए थे, एक्चुअली किसी ने परचेज़ कर लिया था, उनको पच्चीस कॉइन चाहिए था। ये मेरा ऑर्डर का था तो ये ऑर्डर लेट हो गया। उन्होंने मेरे जो रखे हुए थे पंद्रह कॉइन मेरे पास जो थे वो कॉइन ही उन्होंने ये टेन रुपीज़ के ले लिए। ये जस्ट आज आया है, इसको मैंने खोला है अभी, ठीक है। तो यानी कि ये वो पच्चीस कॉइन अब मैं रख सकता हूँ। तो अब ये भी कॉइन इसमें मैं ऐड करूँगा टेन रुपीज़ का, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का नोएडा मिंट का होता है। ये एक RARE COIN है, साईनाथ रेडप्पा जी की बुक में इसकी प्राइसिंग यूएनसी कंडीशन में पाँच सौ रुपीज़ दी हुई है, ठीक है।
तो अभी फ़िलहाल मैं इसका पाउच किसी को चाहिए होगा forty five thousand five hundred में मैं दे रहा हूँ। अच्छा मौका है, बाय करना है बाय कर सकते हैं आप लोग। RARE COIN है, कम प्राइस में मिल रहा है। तीन साल का टारगेट लेके चलिए, दो से तीन गुना इजीली इसमें पैसा आपका बन सकता है। ऐसा मेरा एक अनुमान है, ऐसा मेरा एक एनालिसिस है, ठीक है। वैसे ही टू रुपीज़ का भी ये जो पाउच, इसका पाउच आप ले सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन का। ये लगभग ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ में मैं आपको करवा के दे सकता हूँ। इसका भी ये अभी लोएस्ट प्राइस है, समझ लीजिए। इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि और ज़्यादा कम में मिलेगा। हाँ, डायरेक्ट डीलर से आप लेंगे तो थोड़ा कम में ही मिलेगा। मैं डायरेक्ट डीलर नहीं हूँ, मैं डीलर से लेके आपको रीसेल करता हूँ। तो कभी-कभी कोई कॉइन मेरे पास कम में भी आता है, कभी थोड़ा प्राइसिंग ज़्यादा भी होता है, ठीक है। तो ऐसे अलग-अलग कॉइन्स मैं इसमें देता हूँ। अभी इसमें ये टेन रुपीज़ का ऐड करना है, आप लोगों के सामने ही मैं इसको ऐड करने की कोशिश करता हूँ। कभी कोई भी यूएनसी कॉइन को आपको हमेशा डायरेक्ट होल्डर में नहीं डालना है। इस टाइप की जो स्लीव आती है, इस स्लीव में ही रख के आपको होल्डर में डालना है, या फिर आप कॉइन एल्बम में भी लगा रहे हैं तो कम से कम स्लीव में आपका कॉइन होना चाहिए, ताकि इससे ये प्रोटेक्ट हो जाए, इसके ऊपर का जो लस्टर होता है ये ख़राब ना हो, ठीक है। तो ये बात का ख्याल करना है आपको। और जो भी कॉइन एल्बम दूँ या सेट दूँ, इसको ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे ज़्यादा वज़न इसके ऊपर ना गिरे, ठीक है। ऐसा ना हो कि उसके ऊपर आप कोई चीज़ और रख दो तो वज़न अगर जाएगा तो याद रखना उसको फिर ख़राब हो सकता है वो, ठीक है। तो हमेशा आराम से रखिए, सही जगह पे रखिए, सेफ रखिए। अच्छे से रहेगा तो ही वो आगे आपको प्राइस दे पाएगा, ये बात का ख्याल करना है। अगर अच्छे से नहीं रहा, उसकी कंडीशन ख़राब हो गई, तो चाहे फिर कितना भी साल हो जाए तो उसके बाद फिर वो ख़राब हो जाए तो फिर उसकी कोई ख़ास वैल्यू नहीं रहेगी, ठीक है। अभी ये पिन भी ख़त्म हो गया है, पिन इसमें डाल देता हूँ। तो ये पिन अप करना रहता है सबको आराम से। अभी ये वीडियो में थोड़ा सा कैसा है ना, जमता नहीं है ये सब काम करने, ठीक है। तो इस टाइप से कॉइन होल्डर में जब आप लगाते हैं स्लीव लगा के तो ख़राब नहीं होगा, ठीक है। खाली ख्याल ये रखना है कि इसके ऊपर कोई भी वज़न नहीं गिरना चाहिए। वज़न गिरेगा तो फिर जाहिर सी बात है, चाहे स्लीव में हो चाहे किसी में भी चीज़ में हो, ख़राब होने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। तो ये एक RARE COIN है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का नोएडा मिंट से, ठीक है।
तो ऐसे ही आप भी अगर चाहे तो पोर्टफोलियो भी बनवा सकते हैं या सेट्स भी ले सकते हैं। मेरा मकसद ये है कि आप लोगों को ऐसा सेट या ऐसे पोर्टफोलियो के मैं कॉइन्स आपको प्रोवाइड करूँ जिससे घर बैठे आपको एक सर्विस मिले, जिसमें आप लोगों को आसानी हो कलेक्शन करने में और आपको खुद अच्छा लगे कि हाँ आपने एक अच्छा कलेक्शन किया हुआ है रिपब्लिक इंडिया के कॉइन्स का, ठीक है। आ, और आप आने वाले टाइम में उसका जब प्राइस बढ़े तो आप लोगों को भी मतलब ऐसा लगे कि हाँ मैंने एक सही स्टेप लिया है। उस बेस पे मैंने ये हॉबी को बढ़ाने के लिए आप लोगों के लिए ऑप्शन स्टार्ट किया था, अभी भी ये ऑप्शन चालू है, ठीक है। तो आप लोगों को पता है कि लगभग तीन महीना हो गया है ये मैं कॉइन्स दे रहा हूँ इस टाइप के पोर्टफोलियो में, और अभी सेट्स भी दे रहा हूँ, ठीक है। तो फाइव रुपीज़ के सेट्स में भी आप लोगों को पता ही है कौन कौन से कॉइन आते हैं, जिसमें ख़ास करके एक ये फाइव रुपीज़ का हैदराबाद वाला भी मैं देता हूँ। ये पाँच हज़ार में पूरा सेट होता है। अभी ये सेट बनेगा तो आप लोगों को पता है, इसके ऊपर मैं वीडियो डाल चुका हूँ। ऐसे ही इस, इसमें फर्स्ट वॉर वाला स्टील का कॉइन भी होता है, जगत गुरु वाला कॉपर निकल का कॉइन भी होता है, ठीक है। ऐसे फाइव रुपीज़ का ट्वेंटी ट्वेंटी वन का कॉइन भी होता है और 2004 का कलकत्ता मिंट का फाइव रुपीज़ भी होता है। और दूसरे यूएनसी ये वाले कॉइन आप देख सकते हैं, मैं इसमें ऐड करके देता हूँ। और साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन के भी कॉइन, जिसमें से एक दो मेन कॉइन आपको दिखा देता हूँ। जैसे तिलक की वाला कॉपर निकल का ये कॉइन होता है, ठीक है। ये एक्स्ट्रा फाइन या एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन के कॉइन है। वैसे ही हैदराबाद और बॉम्बे मिंट के ये दोनों होते हैं इसमें, जिसमें से बॉम्बे मिंट का कहीं ना कहीं भी रेयर में जा चुका है के कामराज का, वेरी स्केयर में दोनों ही है, तिलक की वाला हो या ये, या रेयर में भी आप बोल सकते हैं इन्हें। हैदराबाद मिंट का स्केयर है, कलेक्टेबल स्केयर है ये, ठीक है। आज ये यूएनसी कंडीशन में साढ़े तीन सौ रुपये तक बिकता है। ये वाला यूएनसी कंडीशन में लगभग बारह सौ तेरह सौ में ईजीली बिकता है। बुक में इसकी प्राइस मैं बता देता हूँ, यूएनसी कंडीशन में भी सेवन फिफ्टी रुपीज़ दे दी गई है, ठीक है। साईनाथ रेडप्पा जी के बुक में इसकी प्राइसिंग साढ़े सात सौ रुपये दे दी गई है। तो आने वाले दो से तीन साल में इन सब की बहुत अच्छी प्राइसिंग बढ़ने वाली है, ठीक है। तो इस टाइप के कॉइन्स थोड़े बहुत चेंजेस करके इसमें भी मैं देते रहूँगा, लेकिन मोस्टली तिलक की वाला आपको हमेशा मिलेगा, कॉपर निकल का जो इम्पोर्टेंट कॉइन है वो चेंज नहीं होंगे, चाहे बॉम्बे मिंट का के कामराज हो, ये भी आपको इसमें मिलता रहेगा, ठीक है। और 2004 का जो मैंने बताया आपको RARE COIN, जो पहले से रेयर है 2004 का हैदराबाद मिंट का, एक्स्ट्रा फाइन प्लस से लेके ए यू एन सी कंडीशन वाला ये मैं आपको दूंगा। ये टोटल कॉइन्स आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार में मैं दे रहा हूँ।
मार्केट से आप इसी को ख़रीदने अभी जाएंगे ना तो छः हज़ार तक शायद आपको देना पड़ जाएगा। तो ये एक प्रॉफिटेबल डील है। और मैंने बोला हुआ है जो लोग इस टाइप के सेट को ले लेके रखेंगे और आने वाले टाइम में यानी कि तीन साल या पाँच साल का टारगेट लेके चलेंगे तो बारह सेट अगर आपने महीने भर हर साल में मिला के ख़रीद लिए अलग अलग सेट, चाहे एल्यूमिनियम मैग्नीशियम का हो, चाहे ये सेट हो या और कोई सेट मैं बताऊं, या पोर्टफोलियो आपने पूरे साल में दो तीन बनवा के रख लिया, तो वो इन सब का इन्वेस्टमेंट आपको तीन साल के बाद बहुत अच्छा रिटर्न्स देता हुआ दिखाई देगा। खास करके जो ये सेट है ये दोनों एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के, और इससे भी बेहतर जैसे मेरी नज़र में आप पूछो ना तो ये फाइव रुपीज़ वाला जो सेट है इससे ज़्यादा ये सेट में मुझे चांसेस लगते हैं कि हायर चांस है इनकी प्राइसिंग बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि कुछ कॉइन मैंने ऐसे दे दिए हैं इसमें जिससे आप लोगों को अंदाज़ा लग ही गया होगा कि ये सेट पाँच हज़ार में जो आपको मिल रहा है इसकी क्या वैल्यू आगे जा सकती है। तो ठीक है, और भी लोगों का जो पार्सल भेजना है ये दो तीन दिन में मैं भेजूँगा। अपडेट सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ आज वापस से कि कुछ लोगों का पार्सल जा चुका है और कुछ लोगों का बुक के वजह से रुका हुआ है और पोर्टफोलियो भी किसी किसी का रेडी करना था। तो ये वाला एक मेन था इनका, इन्होंने मेरे ख्याल से हफ्ता दस दिन हो गया इनका पेमेंट पूरा हो चुका है। ठीक है, फिर इसके बाद कुलदीप जी का रहता है, उनका भी रेडी कर दूंगा। फिर और एक दो ऑर्डर है जिन्होंने भी पे किया हुआ है, उनका भी रेडी कर पोर्टफोलियो। तो इस टाइप से धीरे धीरे मैं आगे सबका काम करके आगे आगे अपडेट करता जाऊंगा और आप लोगों को बेस्ट ऑप्शन प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा जिससे आपका इन्वेस्टमेंट भी सेफ रहे और आगे आप लोग इस हॉबी को बढ़ाएं, मतलब ना सिर्फ अपने तक रखें, अपने दोस्त लोगों में, अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में भी आप लोग बता सकते हैं। जितनी हॉबी बढ़ेगी, जितने ज़्यादा लोग इस इंडस्ट्री में आएंगे, उतना ज़्यादा हम सबको फ़ायदा होगा। यही मेरी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं इस फील्ड में लाऊं और सिर्फ सेलिंग पर्पज़ से नहीं, लोग बाय भी करें और काफ़ी लोग मेरे हैं जो बाय कर रहे हैं। ठीक है, आज के वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। इस उम्मीद से आज के वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ सीखने मिला होगा। बाय।